हेलो बच्चों, आज हम एक इंटरेस्टिंग टॉपिक करने जा रहे हैं अंतर्राष्ट्रीय संबंध से रिलेटेड। टॉपिक है भारत और उसके विवादित क्षेत्र, अलग-अलग देशों के साथ जो हम सीमा साझा करते हैं उसमें कहां-कहां विवाद है और उन विवादों को सुलझाने के लिए अब तक भारत तथा उन देशों द्वारा क्या प्रयत्न किए गए हैं। एज सच Prelims में ये नहीं माना जा सकता है कि इन टॉपिक से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे, लेकिन ये टॉपिक अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के कंसेप्शन को डेवलप करने के लिए, आपके कंसेप्ट की क्लैरिटी के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। ये टॉपिक आपको कई जगहों पर हेल्प करेगा सिविल सर्विसेज एग्जाम में, जैसे कि इंटरनल सिक्योरिटी में भारत का सीमा प्रबंधन, उसमें अलग-अलग सीमा विवाद के बारे में भी आप पढ़ते हैं। तो ये एक मेंस का भी टॉपिक हो सकता है, ये मेंस का टॉपिक है, और प्लस Prelims में यहां से रिलेटेड कुछ इंफॉर्मेशन पूछे जा सकते हैं। तो मैं कोशिश करूंगा कि हमारे पड़ोसी देशों के साथ, पड़ोसियों के साथ जो भी सीमा विवाद है उन सीमा विवादों को मैं इस लेक्चर में कवर कर सकूं और जो भी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है वो मैं आपके साथ यहां पर डिस्कस कर सकूं। अगर कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन होगा वो भी मैं आपको देने की कोशिश करूंगा इस लेक्चर के दौरान। सो, पहली कंट्री जिसके साथ हमारा सबसे बड़ा सीमा विवाद है वो चीन है। लेकिन चीन के बारे में जानने से पहले हम भारत के थलीय सीमा के बारे में जानने की कोशिश करते हैं कि किन देशों के साथ और कितनी किलोमीटर की हम सीमा साझा करते हैं। सबसे ज्यादा सीमा हम साझा करते हैं बांग्लादेश के साथ, चार हजार छियानवे किलोमीटर, 4096 किलोमीटर की बाउंड्री हम बांग्लादेश के साथ साझा करते हैं। 3336 किलोमीटर लंबी बाउंड्री पाकिस्तान के साथ साझा करते हैं। हम 3488 किलोमीटर लंबी सीमा चीन के साथ साझा करते हैं। 1751 किलोमीटर लंबी सीमा नेपाल के साथ साझा करते हैं। सोलह सौ सिक्सटीन फोर्टी थ्री, सोलह सौ तिरालीस किलोमीटर की सीमा हम म्यांमार के साथ साझा करते हैं और लगभग 106 किलोमीटर लंबी सीमा हम अफगानिस्तान के साथ साझा करते हैं। आप कहेंगे कि सर अफगानिस्तान के साथ तो हमारी ऐसा कोई बाउंड्री ही नहीं है। ट्रू, रियलिटी में हम अफगानिस्तान के साथ बाउंड्री ऐसी जगहों पर हमारी बाउंड्री नहीं है जिसको हम प्रबंधित करते हैं। इनफैक्ट ये पाक अधिकृत कश्मीर और गिलगित बाल्टिस्तान क्षेत्र का हिस्सा है, जिसको पाकिस्तान ने गैरकानूनी तरीके से कब्जा किया है। और अगर वो क्षेत्र पाक अधिकृत कश्मीर का अगर वो क्षेत्र हिंदुस्तान को मिल जाए तो भारत अपनी सीमाएं अफगानिस्तान के साथ भी साझा करेगा। भारत की कुल सीमा 15,106 किलोमीटर लंबी है और यह सीमा अलग-अलग भौगोलिक परिदृश्यों से होकर गुजरती है। जैसे कि कहीं पर मरुस्थल भी है, कहीं पर हमारे सामने चैलेंज, कहीं पठार भी है, कहीं हिमालयी श्रृंखलाएं भी हैं। भारत बांग्लादेश सीमा गांवों से होकर भी गुजरती है, शहरों से होकर भी गुजरती है, जंगलों से होकर भी गुजरती है। तो अलग-अलग सीमाओं पर हमारे सामने अलग-अलग तरह की चुनौतियां हैं। लेकिन विवाद किस तरह के हैं अलग-अलग देशों के साथ हमारी सीमाओं पर? तो अगर आप विवाद को देखें तो पहला विवाद हम डिस्कस करते हैं भारत और चीन सीमा। जैसा कि मैंने आपसे कहा कि हम चीन के साथ 3488 किलोमीटर लंबी सीमा साझा करते हैं और इस सीमा की एक बड़ी लंबी हिस्ट्री है। इनफैक्ट चीन के साथ अगर आप भारत की सीमा को देखेंगे तो भूतकाल में हम चीन के साथ सीमा नहीं साझा करते थे, हम तिब्बत के साथ सीमा साझा करते थे, या सिंजियांग, जो जिनजियांग भी जिसको हिंदी में बोलते हैं, उसको इंग्लिश में सिंजियांग प्रोविंस बोलते हैं, उसके साथ हम सीमा साझा करते थे। चीन के साथ हम अपनी सीमा मेनली चार राज्यों में साझा करते हैं, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश और एक केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख। तो मतलब चार राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश में चीन के साथ हम अपनी सीमा साझा करते हैं अलग-अलग एरियाज में, और अलग-अलग क्षेत्रों में हमें सीमाओं के अलग-अलग तरह के विवाद हैं चीन के साथ। तो अगर चीन के साथ हम हमारी सीमाओं को देखेंगे तो यहां पर वेस्टर्न सेक्टर है जहां चीन ने अक्साई चीन, पश्चिमी क्षेत्र में अक्साई चीन पर कब्जा किया है। मध्य सेक्टर, मध्य भाग में चीन के साथ हमारा सीमा विवाद लगभग न के बराबर है और यहां पर पूरे अरुणाचल प्रदेश क्षेत्र में हमारा चीन के साथ सीमा विवाद है। तो मैंने आपसे कहा कि चीन के साथ हम अपनी सीमाएं, हमारी चार राज्यों की सीमाएं साझा होती हैं, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश और हमारा केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख। चीन के साथ किन किन क्षेत्रों में हम सीमा साझा करते हैं और उस सीमा की हिस्ट्री क्या है, ब्रीफली उसके बारे में हम बात करते हैं। अगर हम भारत चीन सीमा विवादों के बारे में बात करें तो जैसा कि मैंने आपसे कहा कि चार राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश चीन के साथ सीमा साझा करते हैं और इसको तीन भागों में डिवाइड किया जा सकता है।
पूर्वी भाग, मध्य भाग और पश्चिमी भाग, इन तीन एरियाज में हम चीन के साथ सीमा साझा करते हैं। सबसे पहले डिस्कस करते हैं हम पूर्वी भाग के बारे में, जो चीन के साथ हम सीमा रादर चीन के साथ हम सीमा साझा करते हैं। पश्चिमी भाग के बारे में पहले हम डिस्कस करते हैं। पश्चिमी भाग की क्या हिस्ट्री रही है, पूरा लद्दाख सेक्टर, और लद्दाख सेक्टर में हम चीन के साथ सीमा साझा करते हैं और ये कंफ्लिक्ट का भी कारण रहा है। अगर आप हाल के वर्षों में देखेंगे तो मई 2020 में भारत और चीन की सेनाओं के बीच में गलवान घाटी में झड़प हुई थी, जिसमें 20 भारतीय जवानों, जवान शहीद हुए थे। और ऐसा बताते हैं इंटेलिजेंस एजेंसीज, अमेरिका और रूस की इंटेलिजेंस एजेंसीज कहती हैं कि लगभग 40 के आसपास चीनी सैनिक भी मारे गए थे उस झड़प में। तो क्या हिस्ट्री है पश्चिमी सीमा पर, थोड़ा सा अगर ब्रीफली आप तो हिस्ट्री में पीछे जाएं तो 1954 में, इनफैक्ट 1954 से पहले तक चीनी मानचित्र इस पूरी सीमा को, पूरे अक्साई चीन एरिया को भारतीय एरिया के रूप में दिखाते थे। लेकिन 1954 और 54 के बाद चीनी मानचित्रों ने पश्चिमी क्षेत्र के एरिया को, अक्साई चीन एरिया को चीनी एरिया के रूप में दिखाना शुरू कर दिया। कारण क्या था? कारण था जो दो पास्ट में संधियाँ की गई थी। पहला जॉनसन की रेखा, जो जॉनसन की रेखा ब्रिटिश पीरियड में, इस जॉनसन की रेखा को ब्रिटिश पीरियड में जॉनसन की रेखा भारत और चीन के बीच में 1865 में अस्तित्व में आई थी। इस जॉनसन की रेखा के हिसाब से जम्मू और कश्मीर, सॉरी अक्साई चीन का एरिया भारत के नियंत्रण में होना चाहिए। लेकिन 1893 में मैकडोनाल्ड लाइन आई थी, जिसके हिसाब से अक्साई चीन क्षेत्र एक चीनी नियंत्रण का क्षेत्र है। ध्यान रखिएगा इस बात को। उन्नीस सौ अठारह सौ पैंसठ में जॉनसन की रेखा अक्साई चीन को भारत का हिस्सा बताती है। 1893 का मैकडोनाल्ड लाइन इस पूरे क्षेत्र को चीनी एरिया के रूप में बताता है। चीन मैकडोनाल्ड लाइन को मानता है। जाहिर है कि चीन का फायदा जिस चीज में होगा चीन उसी सीमा को मानेगा। लेकिन यहां पर एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात जो मैंने आपको बताई कि 1954 से पहले तक ये पूरी की पूरी सीमा, चीनी मानचित्र इस पूरी सीमा को भारतीय सीमा के रूप में दिखाते थे अक्साई चीन एरिया को। लेकिन सडनली 1954 से चीनी मानचित्र इस पूरे एरिया को चीनी एरिया के रूप में दिखाने लगे। अब बात यह आती है कि चीनी एरिया के रूप में उन्होंने इस पूरे क्षेत्र अक्साई चीन को दिखाना क्यों शुरू किया? क्योंकि अक्साई चीन एरिया चीन के दो डिस्टर्ब्ड प्रोविंसेस, नेमली सिंजियांग और तिब्बत, इन दोनों को कनेक्ट करता है। जो सड़क अक्साई चीन से होकर पास होती है वो सिंजियांग और तिब्बत को, जिसको हम लोग सिंकियांग भी पहले बोलते थे, जिनजियांग भी बोलते हैं, वैसे इंग्लिश में इसको सिंजियांग बोला जाता है। इंग्लिश में एक साई को हम लोग शी बोलते हैं। तो सिंजियांग और तिब्बत ये दोनों एरियाज को जोड़ने वाली सड़क अक्साई चीन से होकर पास होती है। इसीलिए और उन्नीस सौ चौवन तक चीन को यह समझ में आ गया था कि सिंजियांग और तिब्बत में समस्या भविष्य में भी रहनी है, इसीलिए उन्होंने अक्साई चीन एरिया को एक चीनी एरिया के रूप में अपने मानचित्रों में दर्शाना शुरू कर दिया। दूसरा, उनको यह पता था कि अक्साई चीन से पास होने वाली सड़क जो तिब्बत को सिंजियांग से कनेक्ट करेगी, यह सबसे सस्ता रास्ता है गुड्स के मूवमेंट के लिए। दूसरा, ट्रांसपोर्ट के पर्सपेक्टिव से, ये ट्रांसपोर्ट के अगर लिहाज से देखें तो ये सबसे सस्ता रास्ता है। और दूसरा, ये मॉनसून और विंटर, ये मॉनसून में बारिश के मौसम में भी और सर्दियों में भी ये रास्ता ऑपरेटिव रहता है। इसीलिए अक्साई चीन एरिया को उन्होंने एक चीनी एरिया के रूप में बताना शुरू कर दिया और उन्नीस सौ बासठ की लड़ाई के बाद उन्होंने इस पूरे क्षेत्र पर कब्जा भी कर लिया। अब यहां एक इंटरेस्टिंग बात है कि हम अगर चाहते तो इस समस्या का समाधान उन्नीस सौ चौवन में ही कर सकते थे, जब चीनी मानचित्रों ने अचानक इस पूरे के पूरे क्षेत्र को चीनी क्षेत्र के रूप में दिखाना शुरू किया। अगर हम चाहते तो इस पूरे के पूरे क्षेत्र का सोल्यूशन हमारे पास मिल गया होता, पहले ही मिल गया, हमें मिल जाता, क्योंकि तिब्बत ने उन्नीस सौ पचास इक्यावन में, सॉरी, चीन ने उन्नीस सौ पचास इक्यावन में तिब्बत को गैरकानूनी तरीके से कब्जा कर लिया था। फॉरेन पॉलिसी एक्सपर्ट्स ने इंडियन प्राइम मिनिस्टर को एडवाइस किया, विशेषज्ञों ने, कि यही समय है जब लोहा गर्म हो तो तभी हथौड़े की चोट पड़नी चाहिए। उन्होंने कहा कि यही समय है, हमसे कुछ गलतियां भी हुई थी, उसे भी स्वीकार करने की आवश्यकता है। उन्होंने प्रधानमंत्री से कहा कि यही समय है जब हम चीन से ये कह सकते हैं कि देखिए हम तिब्बत पर आपकी स्थिति को स्वीकार कर लेंगे, लेकिन भारत के साथ सीमा विवादों का निपटारा आपको हमेशा हमेशा के लिए कर देना होगा। भारतीय प्रधानमंत्री ने कहा कि चाउ एन लाई जो चीनी प्रीमियर थे वो हमारे बड़े अच्छे दोस्त हैं, और चीन के साथ अगर हम सौदेबाजी करते हैं तो ये अच्छा नहीं लगता है। ये एक बड़ा हिस्टोरिक ब्लंडर था, क्योंकि विदेश नीति में आपके व्यक्तिगत रिश्तों का बड़ा रोल नहीं होता है, राष्ट्रीय हित का रोल होता है। आप विदेश नीति के, जब भी आप विदेश नीति को, आ, की बात करते हैं तो बेसिकली आप राष्ट्रीय हित को पूरा करने की कोशिश कर रहे हैं, और हमने ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी उस समय स्वर्णिम अवसर गंवा दिया। इस पूरे के पूरे एरिया में यहां पर हमने मेंशन किया है कि भारत जॉनसन लाइन को चीन के साथ राष्ट्रीय सीमा मानता है। यह भारत का स्टैंड है, याद रखिएगा। भारत जॉनसन लाइन को, जो 1865 वाली लाइन है चीन के साथ, उसको राष्ट्रीय सीमा मानता है, और चीन मैकडोनल्ड लाइन को, जो 1893 वाली लाइन है, उसको भारत के साथ अपनी राष्ट्रीय सीमा मानता है। लेकिन वर्तमान में यह चीज ध्यान में रखेंगे, वास्तविक नियंत्रण रेखा, जिसको हम एलएसी भी कहते हैं, जो उन्नीस सौ बासठ की लड़ाई के बाद एग्जिस्टेंस में आई थी, ये अक्साई चीन लद्दाख को और भारतीय क्षेत्रों को अक्साई चीन से अलग करने वाली रेखा है। लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल से रिलेटेड एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि चीन के हिसाब से ये एलएसी लगभग 2000 किलोमीटर लंबी है। चीन के हिसाब से, ध्यान में रखिएगा, चीन के हिसाब से ये वास्तविक नियंत्रण रेखा लगभग 2000 किलोमीटर लंबी है। भारत के हिसाब से वास्तविक नियंत्रण रेखा 3488 किलोमीटर लंबी है। आप कहेंगे कि सर ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए, बेसिकली ये एलएसी की बात होती है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल किसको कहते हैं? लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल कहते हैं कि जो युद्ध के पहले की स्थिति थी और युद्ध के बाद चीन ने युद्ध विराम की एक तरफा घोषणा की थी और उन्होंने कहा था कि युद्ध के पहले वाली स्थिति पर हम लौट जाएंगे, और वो युद्ध की पहली वाली स्थिति पर लौट गए। अब जो लाइन ऑफ कंट्रोल है वो ये इंडियन लाइन ऑफ परसेप्शन है और ये चाइनीज लाइन ऑफ परसेप्शन है, ध्यान रखिएगा। लाइन ऑफ परसेप्शन का क्या मतलब है? चीन ये मानता है कि वास्तविक नियंत्रण रेखा यहां से शुरू होता है और ऐसे जाता है। हिंदुस्तान ये मानता है कि नहीं, वास्तविक नियंत्रण रेखा हिंदुस्तान की धारणा के हिसाब से ये वास्तविक नियंत्रण रेखा है। अब आप कहेंगे कि सर ऐसा क्यों है? दोनों कंट्री अपने हिसाब से वास्तविक नियंत्रण रेखा को डिफाइन करती है। हिंदुस्तान कहता है कि लड़ाई से पहले हमारी स्थिति यहां पर थी, इस पर्टिकुलर जगह पर थी। चीन कहता है लड़ाई से पहले हमारी स्थिति इस पर्टिकुलर जगह पर थी। दोनों कंट्री अपने हिसाब से इसको डिफाइन करने की कोशिश करते हैं। इसलिए मैंने आपसे कहा कि भारत के हिसाब से अगर हम देखें तो ये वास्तविक नियंत्रण रेखा 3488 किलोमीटर लंबी है, और अगर चीन के हिसाब से इस वास्तविक नियंत्रण रेखा को हम देखें तो ये लगभग 2000 किलोमीटर लंबी रेखा है। अब आप सोचिए कि लगभग फर्क है 1488 किलोमीटर का। किस चीज में? परसेप्शन में फर्क है, धारणा में ही केवल फर्क है। इसलिए मैंने यहां पर लिखा हुआ है कि लाइन ऑफ परसेप्शन, भारत के हिसाब से लाइन ऑफ परसेप्शन क्या है, चीन के हिसाब से लाइन ऑफ परसेप्शन क्या है। यह सबसे बड़ी समस्या है भारत और चीन के बीच में। अब बात करते हैं कि इसके बाद एरिया आता है लगभग मध्य क्षेत्र का एरिया। यह सबसे कम विवादित क्षेत्र है। यहां पर दोनों देशों के बीच लगभग विवाद न के बराबर है। उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश का क्षेत्र मध्य क्षेत्र में आता है। तो यहां पर मैंने मेंशन भी किया है कि भारत लगभग 625 किलोमीटर लंबी सीमा साझा करता है चीन के साथ, और जो लद्दाख से नेपाल तक वाटर शेड के साथ चलती है, नदियों के साथ और वाटर शेड के साथ चलती है। और बेसिकली इसमें हिमाचल प्रदेश उत्तराखंड के साथ, उत्तराखंड तिब्बत के साथ इस सीमा को छूते हैं, और इस इलाके को लेकर दोनों देशों के बीच मतभेद लगभग न के बराबर है। मतभेद कुछ टाउन पर है, जैसे कि बाराहोती, बाराहोती टाउन है जहां चीन कहता है कि ये हमारा है, ऑब्वियसली हिंदुस्तान कहता है कि ये हमारा है, बाराहोती शहर। और दूसरा लपथाल। इन्हीं दो एरियाज में भारत और चीन के बीच में थोड़ा डिफरेंस है, ये विवादित जगह है। अदरवाइज नॉर्मली जैसा कि मैंने आपसे कहा, विवाद नौ के बराबर है इस पर्टिकुलर एरिया में। यहां पर विवाद नौ के बराबर है दोनों देशों के बीच में। तीसरी एरिया, तीसरी एरिया है पूर्वी क्षेत्र। पूर्वी क्षेत्र की बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है। यहां सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश के साथ वाले एरिया को, जिसको हम मैकमाहोन लाइन भी बोलते हैं, जिसको मैकमाहोन लाइन हम बोलते हैं, ये पर्टिकुलर एरिया क्या है इस एरिया की हिस्ट्री। अगर हम इस एरिया के हिस्ट्री की बात करते हैं ना, तो इस एरिया के हिस्ट्री ये शुरू होती है 1913 और 14 में शिमला समझौता हुआ था। उस शिमला समझौते में तीन पार्टियां थी, तीन पार्टियां बुलाई गई थी, ब्रिटिश इंडिया, तिब्बत और चीन। उस समय तक ब्रिटिश इंडिया तिब्बत को चीन का हिस्सा मानता था। क्यों तिब्बत को चीन का हिस्सा मानता था? क्योंकि ब्रिटिश इंडिया को यह डर था कि अगर हम तिब्बत को स्वतंत्र देश मानेंगे तो तिब्बत रूस के साथ संधि करना शुरू कर देगा और फिर रूस भारत ब्रिटिश India के दरवाजे तक पहुंच जाएगा। ब्रिटिश का सपना हुआ करता था कि हम एक पैन एशियाटिक एम्पायर बनाएं, पूरे एशिया में एक एम्पायर हम खड़ा करें। लॉर्ड डलहौजी के समय में इस सपने की शुरुआत हुई थी और लॉर्ड कर्जन के समय में इस सपने ने हाइट को छू लिया था। उनकी ये कोशिश थी कि हम तिब्बत को हमेशा चीन का हिस्सा मानते रहें, तो रशिया के साथ अगर रूस के साथ वो इंडिपेंडेंट संधि करते भी हैं तो हम उसको मना कर देंगे कि भाई तिब्बत तो चीन का हिस्सा है, ठीक है। 1913-14 में शिमला समझौता हो रहा था। उस शिमला समझौते के दौरान तीन पार्टी थी, ब्रिटिश India, तिब्बत और तीसरी पार्टी थी चाइना। चाइनीज को जब पता चला, चाइनीज को यह बात नहीं पता थी कि शिमला समझौते में तिब्बत को भी बुलाया गया है। चाइनीज को इन मौके पर जब पता चला, जब संधि साइन करने की बात हुई कि तिब्बत, ब्रिटिश India और चीन इस संधि पर हस्ताक्षर करेंगे, और ब्रिटिश India के डेलीगेशन को जो हेड कर रहे थे उनका नाम था हेनरी मैकमोहन, उन्हीं के नाम पर इस सीमा का नाम पड़ा मैकमोहन लाइन। चीन ने कहा कि भाई आज तक तो आपने ये कहा है कि ये पूरा का पूरा क्षेत्र चीनी क्षेत्र है, तिब्बत चीन का अभिन्न अंग है, अब कह रहे हैं कि वो एक स्वतंत्र देश है और हमारे साथ संधि पर हस्ताक्षर करेगा, ये जस्टिफाइड नहीं है। ब्रिटेन उस समय की सबसे दुनिया की शक्तिशाली देश हुआ करती थी। ब्रिटेन ने कहा कि ठीक है, अगर आपको नहीं साइन करना है तो आप मत कीजिए, आप संधि से चले जाइए, हम तिब्बत के साथ ही ये संधि साइन करेंगे। और उन्होंने तिब्बत के साथ ही वो संधि साइन की और एक लाइन खींचा, जिस लाइन को उन्होंने नाम दिया मैकमोहन लाइन का। चीन कहता है कि हम इस पूरे मैकमोहन लाइन को नहीं मानते हैं, ये एक साम्राज्यवाद का के, आ, के द्वारा खींची गई, जबरदस्ती खींची गई रेखा है, उन्होंने हमारे क्षेत्र को कब्जा किया है और वो कहते हैं कि हम इस इंपीरियलिस्ट लाइन को, इस साम्राज्यवादी लाइन को, साम्राज्यवादी सीमा को हम नहीं मानते हैं। यही चीन के साथ हमारा विवाद है। चीन इस सीमा में भारत के साथ 1140 किलोमीटर लंबी सीमा साझा करते हैं और यहां पर यह भूटान की पूर्वी सीमा से तिब्बत, भारत और म्यांमार के तिराहे पर तालू दर्रे के पास एक बिंदु की तरह से है और इस पूरी सीमा रेखा को हम लोग मैकमोहन लाइन के नाम से जानते हैं। मैकमोहन लाइन के नाम से इस पूरी सीमा को हम लोग जानते हैं। पूर्वी सेक्टर में मैंने आपसे कहा कि 1914 के समझौते के दौरान चीन उसमें उपस्थित नहीं था और उस पर तिब्बत और भारत ने हस्ताक्षर किया था, इसीलिए चीन नहीं मानता है कि ये एक सीमा रेखा है और ये एक कानूनी तौर पर स्वीकार की जाने वाली सीमा रेखा है। विवादों को सुलझाने के लिए अब तक दोनों देशों ने अलग-अलग कदम उठाए हैं। इनफैक्ट अगर आप दोनों देशों के कदम को देखेंगे तो बड़ी लंबी हिस्ट्री है। इस पर एक सबसे इंपॉर्टेंट संधि हुई थी दोनों देशों के बीच में, वो संधि हुई थी 2005 में। 2005 में चीनी प्रीमियर वेन जियाबाओ ने भारत विजिट किया था। उस यात्रा के दौरान सीमा विवादों के निपटारे के लिए तीन सिद्धांतों पर बात हुई थी। पहला, और यह कहा गया था कि तीन स्टेज में सीमा विवादों का निपटारा किया जाएगा। पहले स्टेज में दोनों देशों के बीच में समझौता होगा, दूसरे चरण में दोनों देशों के बीच में बहुत ज्यादा बातचीत होगी और तीसरे चरण में सीमाओं का सीमांकन किया जाएगा। हम आज भी दूसरे चरण पर हैं, तीसरे चरण से बहुत दूर हैं। हाल के दिनों में मिनिस्टर राम माधव ने कहा कि भारत और चीन के बीच में सीमा विवादों का हल इतनी आसानी से नहीं हो सकता है। शायद इसमें अगली एक दो पीढ़ी के बाद ही हमें सीमा विवादों का को सुलझाने का मौका मिले। इन तीन क्षेत्रों के अलावा एक चौथा क्षेत्र है भारत और चीन के बीच में, जिसको हम लोग बोलते हैं शैक्सगम वैली। उस एरिया को बोलते हैं शैक्सगम वैली और शैक्सगैम घाटी। शैक्सगम घाटी, इसको हम लोग ट्रांस काराकोरम ट्रैक्ट भी कहते हैं। यहां पर 5180 किलोमीटर लंबी सीमा रेखा पाकिस्तान ने चीन को गिफ्ट किया है। पांच हजार चार सौ, पांच हजार एक सौ, सॉरी, पांच हजार एक सौ अस्सी किलोमीटर लंबी सीमा रेखा पाकिस्तान ने चीन को उपहार स्वरूप दिया है। यह रास्ता चीन पाकिस्तान रिश्तों के लिए इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। यह चौथा विवाद है इस शैक्सगम वैली पर, जो 5180 स्क्वायर किलोमीटर की एरिया है, जिसको पाकिस्तान ने चीन को उपहार स्वरूप दिया है। बेसिकली पाकिस्तान ने चीन को इसलिए दिया है कि किसी तरीके से सीमा विवाद में चीन को भी हिस्सा बना लिया जाए। भारत पाकिस्तान के साथ जो कश्मीर वाला डिस्प्यूट है उसमें चीन को भी एक हिस्सा बना लिया जाए, इसीलिए ये एरिया उन्नीस में चीन को पाकिस्तान ने गिफ्ट किया था। सोचिए, उन्नीस सौ बासठ में India और पाकिस्तान के बीच में लड़ाई हुई थी और उन्नीस में उन्होंने 5180 किलोमीटर लंबा एरिया जो पाक अधिकृत कश्मीर का क्षेत्र है उसको चीन को गिफ्ट कर दिया था उन्होंने। ये बेसिकली इसलिए किया था कि जिससे सीमा विवाद में कश्मीर का भी इन्वॉल्वमेंट किया जाए, सॉरी चीन का भी इन्वॉल्वमेंट किया जाए भारत और पाकिस्तान के बीच के सीमा विवादों में। उसके बाद हम लोगों ने डिस्कस किया कि हाल के देशों में दोनों देशों के बीच सैनिकों के बीच में आपस में भिड़ंत हुई है। जैसे तवांग सेक्टर में भिड़ंत हुई है दोनों देशों के सैनिकों के बीच में, नाकुला में भिड़ंत हुई है दोनों देशों के सैनिकों के बीच में। नाकुला, नाकुला, नाथुला नहीं, it is Nakula, Sikkim sector में है नाकुला। नाथुला अलग है। दोनों देशों के बीच में नाकुला एरिया में, नाथुला एरिया में भी दोनों देशों के बीच में भिड़ंत तो नहीं हुई है, लेकिन दोनों देशों की सीमाएं एक दूसरे के सामने आई है। बेसिकली यह सिक्किम सेक्टर में पड़ता है। यह याद रखिएगा कि पूरी भारत चीन सीमा पर सिक्किम सेक्टर ही इकलौता ऐसा सेक्टर है जहां भारत को चीन के ऊपर एडवांटेज है। क्यों? क्योंकि सिक्किम सेक्टर में भारत हाइट्स ऑक्यूपाई करता है, भारत ऊंचाई पर है। बाकी जगहों पर चीन हमसे ज्यादा ऊंचाई पर है तिब्बती पठार की वजह से, लेकिन सिक्किम सेक्टर में हम चीन से ज्यादा ऊंचाई पर है। पहाड़ी एरिया में, पर्वतीय क्षेत्रों में लड़ाई का एक रूल होता है, जो हाइट पर होता है ना, लड़ाई वही जीतता है। बेसिकली लड़ाई का रूल यह कहता है कि जो भी हाइट पर होगा वो लड़ाई जीतेगा, सिंपल सा रूल होता है। लेकिन इस पूरे सीमा पर केवल सिक्किम सेक्टर ही ऐसा है जहां हिंदुस्तान ने हाइट्स ऑक्यूपाई करके रखा है, बाकी जगहों पर तिब्बती पठार की वजह से चीन ने हाइट्स ऑक्यूपाई करके रखा है। वैसे हिंदुस्तान की हालत भारत चीन सीमा पर बहुत अच्छी है। कारण क्या है? पर्वतीय क्षेत्रों में लड़ने का हमको बड़ा लंबा एक्सपीरियंस है। इनफैक्ट आपको जान के हैरानी होगी और खुशी भी होगी ये जानकर कि पूरी दुनिया के लोग माउंटेनियस वॉरफेयर में, पहाड़ी क्षेत्रों में कैसे लड़ाई की जाती है ये सीखने के लिए हिंदुस्तान में आते हैं। क्योंकि जो हिंदुस्तान के सिपाही और ऑफिसर्स होते हैं वो बड़े बैटल हार्डेंड हैं और पहाड़ी एरिया में लड़ने का उनको दुनिया में शायद सबसे ज्यादा एक्सपीरियंस है। पिछले 20-25 साल में कश्मीर वैली, नॉर्थ ईस्ट, हर जगहों पर तो प्रॉब्लम हमने सामना किया ही है और उन प्रॉब्लम को टैकल करने की कोशिश की है। ये एक बड़ा रीजन है कि पहाड़ी क्षेत्रों में अगर लड़ाई हो तो India को हराना किसी के लिए बहुत मुश्किल है। दूसरा, पहाड़ी क्षेत्रों में टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल बहुत ज्यादा नहीं हो सकता है, वहां लड़ाई दूसरे तरीके से आपको लड़नी हो, उसके लिए स्किल्ड होना होगा। खैर, आ, हाल की घटनाएं मैंने आपसे कहा कि लगातार दोनों देशों के बीच में गैलवन के बाद से टेंशन बढ़ता ही रहा है। फिलहाल उस टेंशन को भारत और पाकिस्तान ने मिनिमाइज कर, सॉरी भारत और चीन ने मिनिमाइज करने की कोशिश की है। अम, अब डिस्कस करते हैं पाकिस्तान के साथ का हमारा क्षेत्र। पाकिस्तान के साथ कौन कौन से विवादित क्षेत्र है। बेसिकली अगर आप पाकिस्तान के साथ विवादित क्षेत्र की बात करेंगे तो विवादित क्षेत्र सियाचिन ग्लेशियर है, कश्मीर तो है ही विवादित क्षेत्र, और सर क्रीक है। ये सारे एरियाज पाकिस्तान के साथ एक विवादित क्षेत्र है। और जो मैंने आपसे अभी थोड़ी देर पहले कहा कि 5180 किलोमीटर लंबी सीमा रेखा, 5180 स्क्वायर किलोमीटर लंबी, लंबे एरिया को चीन ने पाकिस्तान को गिफ्ट कर दिया था, जिसको शैक्सगम वैली भी बोलते हैं। तो पाकिस्तान और भारत जम्मू और कश्मीर क्षेत्र में लगभग 78,000 वर्ग किलोमीटर पर हिंदुस्तान क्लेम करता है, जिस पर पाकिस्तान ने जबरन कब्जा जमा कर रखा है, जिसको भारत कहता है पाक अधिकृत कश्मीर। और उसके बाद मैंने आपसे कहा कि 5180 स्क्वायर किलोमीटर वर्ग किलोमीटर लंबी सीमा को उसने चीन को भी सौंपा था 1963 में, जिसको शैक्सगम वैली भी बोलते हैं, दोनों देशों के बीच में। और ये मैप है जिसमें गिलगित बाल्टिस्तान रीजन, पाक अधिकृत कश्मीर क्षेत्र, पूरा का पूरा एरिया आता है जहां दोनों देशों के बीच में कंफ्लिक्ट है। ये ध्यान में रखिएगा कि पाकिस्तान के साथ हमारी बाउंड्री को हम नियंत्रण रेखा बोलते हैं और लाइन ऑफ कंट्रोल बोलते हैं। लाइन ऑफ कंट्रोल की अगर आप हिस्ट्री देखेंगे तो भारत और पाकिस्तान के बीच में जो 1947 में कश्मीर पर युद्ध हुआ था, उसके बाद उन्नीस सौ उनचास में युद्ध विराम की घोषणा हुई थी और जो एरिया जिसके कंट्रोल में था, जिसके नियंत्रण में था, उन्हीं के कंट्रोल में रह गया और उसको युद्ध विराम रेखा कहा गया बेसिकली। और फाइनली उसको युद्ध विराम रेखा बोलते हैं, जो 1949 में हुआ था। 1972 में शिमला समझौता हुआ दोनों देशों के बीच में, जब बांग्लादेश इकहत्तर में बना था और पाकिस्तान के 90,000 सैनिक जनरल नियाजी के साथ, इमरान खान के चाचा थे जनरल नियाजी, उनके लीडरशिप में उन्होंने सरेंडर किया था भारत के सामने, आत्मसमर्पण किया था। 1972 के उस शिमला समझौते में युद्ध विराम रेखा का नाम दिया गया नियंत्रण रेखा या लाइन ऑफ कंट्रोल। यहां पर हमारा डिस्प्यूट एक तो कश्मीर क्षेत्र में है, वहां मैं डिटेल में नहीं यहां बात करूंगा। बेसिकली यहां पर हम सियाचिन एरिया के बारे में बात कर रहे हैं। सियाचिन एरिया की क्या हिस्ट्री है? बेसिकली सियाचिन एरिया के बारे में अगर आपको जानना है तो ऐसे समझिए, जो लाइन ऑफ कंट्रोल है, यहां पर मैप से आपको समझ आएगा, लाइन ऑफ कंट्रोल खत्म होती है एक पॉइंट कोऑर्डिनेट पर।
जिसको हम लोग बोलते हैं N J nine eight four two, यहां लिखा हुआ है N J nine eight four two. इस पॉइंट के बाद बाउंड्री इम्प्रॉपरली डिफाइंड है, दोनों देश बाउंड्री को अपने फायदे के हिसाब से परिभाषित करते हैं। पाकिस्तान कहता है कि क्यों ना बाउंड्री को हम काराकोरम पास से मिला दें, ये वाला लाइन। अगर पाकिस्तान की बात मान ली जाए तो ऊपर का सारा का सारा जो क्षेत्र है वो पाकिस्तानी क्षेत्र हो जाएगा सियाचिन ग्लेशियर को लेकर के। लेकिन जब अपने फायदे के हिसाब से इस बिंदु के बाद दोनों ही देश सीमा को परिभाषित करते हैं तो भारत ये कहता है कि नहीं, क्यों काराकोरम पास से मिला दे N J nine eight four two के पास, क्यों ना हम इस पूरी की पूरी बाउंड्री को काराकोरम पास से न मिला करके इस बाउंड्री को हम मिला देते हैं। यहां पे nine N J nine eight four two है, ध्यान रखिएगा N J nine eight four two, नौ आठ चार दो। इस पॉइंट के बाद बाउंड्री दोनों देशों के बीच में सही तरीके से डिफाइंड नहीं है और दोनों ही देश बाउंड्री को अपने हिसाब से परिभाषित करने की कोशिश करते हैं। पाकिस्तान के हिसाब से बाउंड्री को क्यों ना हम काराकोरम पास से मिला दे, ये लाइन जो मैंने आपसे कहा, काराकोरम पास से अगर हम लाइन को मिला दे तो ऊपर का सारा एरिया पाकिस्तान का हो जाएगा और नीचे का सारा एरिया हिंदुस्तान का हो जाएगा। हिंदुस्तान कहता है कि नहीं, जब अपने ही फायदे की बात है तो हिंदुस्तान कहता है हम क्यों काराकोरम पास से मिलाएं, क्यों ना हम यहां से होते हुए इंदिरा कोल से इस पूरे के पूरे एरिया को मिला दें। यह है इंदिरा कोल का एरिया, समझ रहे हैं। ये 110 किलोमीटर लंबी सीमा रेखा है, 100, इसको बोलते हैं एक्चुअल ग्राउंड पोजीशन लाइन। जो वास्तविक जमीन पर पोजीशन है उसको बोलते हैं एक्चुअल ग्राउंड पोजीशन लाइन। 110 किलोमीटर लंबी सीमा रेखा है जिसको हम काल्पनिक सीमा रेखा भी कहते हैं। यह काल्पनिक सीमा रेखा है, वास्तविकता में एग्जिस्ट नहीं करती है। पॉइंट नंबर वन, ये एक काल्पनिक सीमा रेखा है, यह वास्तविकता में एग्जिस्ट नहीं करती है। फिर हिंदुस्तान चाहता है कि इस काल्पनिक सीमा रेखा का, अम, प्रमाणीकरण किया जाए, ऑथेंटिकेशन किया जाए। ये N J nine eight four two से शुरू होकर और उत्तर में इंदिरा कोल पर समाप्त होती है। अगर हिंदुस्तान की बात मान ली जाए और लाइन इस तरीके से खींचा जाए तो दाहिने हाथ का सारा का सारा एरिया सियाचिन ग्लेशियर और साल्तोरो रिज को लेकर के सारा एरिया वो हिंदुस्तानी एरिया हो जाएगा। सारी लड़ाई इसी चीज को लेकर है कि इस बिंदु के पास बाद बाउंड्री इम्प्रॉपरली डिफाइंड नहीं है, ठीक तरीके से सीमा को परिभाषित नहीं किया गया है इस पर्टिकुलर बिंदु के बाद। उसके बाद दोनों देशों के बीच में एक एरिया है साल्तोरो पर्वत श्रृंखला, काराकोरम हाइट से साल्तोरो रिज की उपश्रेणी है, वो सियाचिन ग्लेशियर के दक्षिण पश्चिम की ओर काराकोरम के केंद्र में स्थित है। दूसरा भारत द्वारा जम्मू और कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश के हिस्से के रूप में और पाकिस्तान द्वारा गिलगित बाल्टिस्तान के हिस्से के रूप में दावा किया जाता है। उन्नीस सौ चौरासी में भारत ने ऑपरेशन मेघदूत के द्वारा सियाचिन ग्लेशियर पर कब्जा कर लिया था। यह उन्नीस सौ चौरासी की बात है, यह बात मैंने यहां लिखा है कि उन्नीस सौ चौरासी में भारत ने सीमा की मुख्य चोटियों, दर्रों पर नियंत्रण कर लिया और पाकिस्तानी सेना का कब्जा सिर्फ पश्चिम में हिम आच्छादित घाटियों में है। अब यहां पर एक बात समझिएगा कि इस पूरे के पूरे सियाचिन ग्लेशियर में एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात यह है कि अगर पाकिस्तान के हिस्सा, अगर जो एरिया पाकिस्तान ने कब्जा करके रखा हुआ है, उस पूरे एरिया में सबसे बड़ी समस्या यह है कि वहां पर हिमस्खलन बहुत ज्यादा होता है। ऐसा नहीं हिंदुस्तान के साइड में नहीं होता है, पाकिस्तान के साइड में भी हिमस्खलन बहुत ज्यादा होता है। तो यहां पर हमारे सामने बाउंड्री के प्रबंधन में बहुत चुनौतियां नहीं है। क्यों? क्योंकि यह हिम आच्छादित क्षेत्र है। सियाचिन ग्लेशियर के बारे में आपने सुना होगा, टेम्परेचर माइनस में होता है। हालत यह है कि यहां लोग यूं भी हिमस्खलन से मर जाते हैं, फ्रॉस्ट बाइट से मर जाते हैं। आपके शरीर का कोई हिस्सा अगर खुला रह गया ना तो यहां आपको बीमारी हो सकती है, वो हिस्सा खराब हो सकता है आपका, इस लेवल का टेम्परेचर है। तो यहां सीमा के प्रबंधन में हमारे सामने एज सच कोई चुनौती नहीं है। अगला क्षेत्र हमारा है आ, सर क्रीक वाला एरिया। यह दलदली भूमि कच्छ आ, कच्छ के रण में भारत और पाकिस्तान के बीच विवादित पानी की छियानवे किलोमीटर लंबी पट्टी है। हिंदुस्तान के द्वारा क्लेम किया गया एरिया ये पर्टिकुलर एरिया है। हिंदुस्तान इस एरिया को क्लेम करता है, पाकिस्तान इस एरिया को क्लेम करता है इस पर्टिकुलर जगह पर। दूसरा एरिया और पाकिस्तान, उसके बाद मैंने इसमें डिफाइन किया हुआ है किस एरिया में, मैप में भी दिया हुआ है कि पाकिस्तान मुहाना के पूर्वी किनारे का अनुसरण करने वाली रेखा का दावा करता है, जबकि भारत केंद्र रेखा का दावा करता है इस पूरे के पूरे एरिया में। फिर विवादों को सुलझाने के लिए उठाए गए कदम, एक तो मैंने ऑलरेडी आपके साथ डिस्कस कर दिया है शिमला समझौता। इस शिमला समझौते की खासियत क्या है, ध्यान रखिएगा। इस शिमला समझौते की खासियत यह है कि यह शिमला समझौता भारत और पाकिस्तान के बीच में उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ, जिसमें युद्ध विराम रेखा को एलओसी का नाम दिया गया या नियंत्रण रेखा का नाम दिया गया, लाइन ऑफ कंट्रोल का नाम दिया गया। पहले उसको क्या बोलते थे, युद्ध विराम रेखा, लेकिन उस उन्नीस सौ बहत्तर के शिमला समझौते के बाद उसको लाइन ऑफ कंट्रोल का नाम दिया गया, जिसमें दोनों देशों के बीच में, और उसके बाद लाहौर घोषणा हुआ था, वाजपेयी, अटल बिहारी वाजपेयी उस समय India के प्राइम मिनिस्टर थे। ये अलग बात है कि लाहौर घोषणा होते होने के साथ ही उसके बाद जनरल मुशर्रफ ने, अभी अभी डेथ हुई थी मुशर्रफ की, जनरल मुशर्रफ ने करगिल वॉर करवा दिया India और पाकिस्तान के बीच में। ये बड़ा ही दुर्भाग्यपूर्ण था दोनों देशों के बीच में। हाल के दिनों में क्या-क्या हुआ है? हाल के दिनों में 2015 अगर आपको याद हो तो 2015 दिसंबर में पठानकोट आतंकी हमले हुए थे, कुछ फरवरी मार्च के आसपास उरी आतंकी हमले हुए। उसके बाद भारत ने सर्जिकल स्ट्राइक किया। तो 2015 पठानकोट हमलों के बाद से भारत और पाकिस्तान के बीच में कोई भी बातचीत होनी बंद हो चुकी है। 2019 में पुलवामा में अटैक हुआ था, जब हमारा सीआरपीएफ का पूरा काफिला जा रहा था, जिसमें कुछ 50 के आसपास सीआरपीएफ के जवान शहीद हुए थे। और उसके बाद हिंदुस्तान ने बालाकोट एरिया में एयर स्ट्राइक किया था उनके एक आतंकी ठिकानों पर। तो अभी बेसिकली दोनों देशों के बीच बातचीत हो भी नहीं पा रहा है। पाकिस्तान लगातार कोशिश कर रहा है। हिंदुस्तान का यह कहना है कि बातचीत के लिए दोनों देशों के बीच में माहौल अभी अनुकूल नहीं है। और यह हाल की घटना है दोनों देशों के बीच में, बालाकोट स्ट्राइक जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया। भारत और नेपाल बॉर्डर, भारत और नेपाल बॉर्डर यूँ तो अगर हम देखें तो 1751 किलोमीटर लंबी सीमा है और ये सीमा, ये पूरी की पूरी भारत और नेपाल की सीमा है। ये बहुत ही छिद्रिल सीमा है और कृत्रिम सीमा भी है। क्यों बहुत छिद्रिल और कृत्रिम सीमा है भारत और नेपाल के बीच में? कृत्रिम और छिद्रिल सीमा के पीछे का रीजन यह है कि ये ओपन बॉर्डर है। ओपन बॉर्डर की शुरुआत भारत और नेपाल के बीच में 1816 में सगौली की संधि के साथ हुई थी। यहां पर लिखा है मैंने कि 1816 में भारत और आ, नेपाल और ब्रिटिश भारत के बीच में एंग्लो नेपाली युद्ध के बाद सगौली की संधि हुई थी। इस सगौली की संधि के बाद काली नदी को भारत के साथ नेपाल की पश्चिमी सीमा के रूप में स्थापित किया गया, पश्चिमी सीमा के रूप में स्थापित किया गया। बेसिकली दोनों के बीच में कंफ्लिक्ट किस चीज को लेकर है? काला पानी एरिया को लेकर है। काला पानी एरिया क्यों इंपॉर्टेंट है? काला पानी एरिया ऑलमोस्ट भारत, नेपाल और चीन के ट्राई जंक्शन पर है और भारत के लिए एरिया बड़ा इंपॉर्टेंट है। रिसेंटली हिंदुस्तान ने लिपुलेख के पास एक रोड बनाया और इसलिए नेपाल की संसद ने 2020 में एक संशोधन किया नेपाल के कॉन्स्टिट्यूशन में। उस संविधान में संशोधन के बाद उन्होंने कहा कि तीन क्षेत्र, काला पानी, लिपुलेख और लिम्पी यदुरा, ये तीन का तीन क्षेत्र नेपाली एरिया है। संविधान में संशोधन करके उन्होंने इन तीनों एरिया को नेपाल के मानचित्र में दिखाना शुरू किया और तीन क्षेत्र, काला पानी, लिपुलेख और लिम्पी यधुरा, इन तीनों क्षेत्रों को उन्होंने नेपाली मानचित्र में दिखाना शुरू किया। हालांकि उसके बाद कंफ्लिक्ट हुआ और कंफ्लिक्ट होने के बाद आ, नेपाल ने अपनी तरफ से कंफ्लिक्ट को दूर करने की बड़ी कोशिश की दोनों देशों के बीच में। दूसरा, दोनों देशों के बीच में कुछ और विवादित क्षेत्र हैं। हिमालयी नदियां जैसे कि काला पानी और सुस्ता, काला पानी और सुस्ता नदी और सुस्ता लगातार अपना रास्ता बदलती रहती है। अब होता क्या है कि नदी अपना रास्ता जब बदलती है ना, मान लिया नदी ऐसे फ्लो कर रही है, ये एरिया इंडियन एरिया है और ये नेपाली एरिया है, नदी ने अपना थोड़ा सा रास्ता बदला तो इतना एरिया इंडियन एरिया में मिल जाएगा, अगर इधर थोड़ा सा रास्ता बदला बारिश के मौसम में तो इतना एरिया नेपाली एरिया में मिल जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय कानून यह है कि जितना एरिया आपको एक जगह मिलेगा उतना एरिया दूसरी जगह घटा लिया जाएगा, लेकिन ये इतने रेगुलर बेसिस पर अकरेंस होता है India और नेपाल के बीच में कि इसके लिए एक ही उपाय है कि रेगुलर बेसिस पर बातचीत होनी चाहिए और दोनों देशों के बीच में ट्रस्ट बनना चाहिए। इससे क्या होगा, ट्रस्ट बनने के साथ साथ दोनों देशों के लोगों के बीच आपस में एक दूसरे को लेकर कॉन्फिडेंस आएगा। वैसे नेपाल के साथ भारत ने लगातार कोशिश की है संबंधों को बेहतर बनाने की हाल के दिनों में। उसके बाद हम लोगों ने डिस्कस किया कि विवादों को सुलझाने के लिए किए गए उपाय। 2007 में अंठानवे प्रतिशत सीमा पट्टी के नक्शे पर दोनों देश सहमत हुए, हस्ताक्षर किए हैं। सीमा का रखरखाव और सीमा पर स्तंभ मरम्मत से संबंधित मामले और अन्य प्रासंगिक मुद्दे मुद्दों की चर्चा की गई। हाल की घटना है जो मैंने आपको बताया कि जो किताब प्रकाशित की गई थी, उसके बाद नेपाल में संविधान का संशोधन हुआ जिसमें उन्होंने कहा कि काला पानी, लिपुलेख और लिम्पी यदुरा, ये तीन एरिया एक नेपाली एरिया है। भारत और श्रीलंका के बीच में क्या कंफ्लिक्ट है? भारत और श्रीलंका के बीच में पहले समुद्री सीमा विवाद था। इस समुद्री सीमा विवाद को 1974 में सुलझा लिया गया। शुरू में दोनों देशों की समुद्री सीमा निर्धारित नहीं थी, तो हिंदुस्तान ने अपनी समुद्री सीमा को 12 नॉटिकल माइल बढ़ाया शुरू में, सॉरी 6 नॉटिकल माइल बढ़ाया, उन्होंने भी 6 बढ़ा लिया। फिर हिंदुस्तान ने कुछ 10 नॉटिकल माइल बढ़ाया, उन्होंने भी 10 नॉटिकल माइल बढ़ा लिया। इससे क्या हो गया कि दोनों की बाउंड्री ओवरलैप करने लगी एक दूसरे के ऊपर। फिर 1974 में दोनों के बीच में समुद्री सीमा का निर्धारण हुआ और 1974 में ही एक जगह पर एक आइलैंड है, उसको बोलते हैं कच्छा तीबू आइलैंड, यहां पर लिखा हुआ है कच्चा तीबू द्वीप, जो भारत ने श्रीलंका को दिया था। ये कच्चा तीबू द्वीप इंपॉर्टेंट क्या है, यहां पर एक पुराना चर्च है, उस चर्च में दोनों जगह के क्रिश्चियंस जाते हैं वर्शिपिंग के लिए, पूजा के लिए, और मछुआरों के लिए एक आराम करने की जगह है कच्चा तीबू आइलैंड कि मछुआरे जब थक जाते हैं तो कच्चा तीबू आइलैंड में जाकर के और आराम करने का काम करते हैं। इतना ही उसका सिग्निफिकेंस है।
और उसके बाद मैंने लिखा है कि भारत और श्रीलंका की समुद्री सीमा लगभग 30 किलोमीटर चौड़ा उथला समुद्र है। पाक जल डमरू, इसको पाक स्ट्रेट, पाक जल डमरू मध्य दोनों देशों के बीच स्थित है, जो यहां पर आ, दिया हुआ है, पाक जल डमरू मध्य। नेक्स्ट, बांग्लादेश 1947 में भारत और पाकिस्तान का आ, भारत और पाकिस्तान, भारत का विभाजन हुआ, पाकिस्तान अस्तित्व में आया और दोनों देशों के बीच सीमांकन से संबंधित मुद्दा था। अब यहां पर एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, भारत की आजादी के बाद दो सीमा आयोग अस्तित्व में आए थे, एक पश्चिमी सीमा आयोग और एक पूर्वी सीमा आयोग अस्तित्व में आया था। दोनों सीमा आयोगों की अध्यक्षता सर रेडक्लिफ कर रहे थे। समझ रहे हैं मेरी बात? दोनों ही सीमा आयोगों की अध्यक्षता सर रेडक्लिफ कर रहे थे। दूसरी बात, अब यहां एक इंटरेस्टिंग चीज क्या है कि चूंकि दोनों सीमा आयोगों की अध्यक्षता सर रेडक्लिफ कर रहे थे, उन्होंने बंगाल सीमा के बारे में, भारत और पूर्वी पाकिस्तान के बीच की सीमा के बारे में, जिसको बंगाल सीमा आयोग भी कहते हैं, कहा कि यह सीमा इतनी ज्यादा कृत्रिम और छिद्रिल है कि सीमाओं के प्रबंधन को लेकर यहां समस्या हमेशा बनी रहेगी, क्योंकि ये गांवों से होकर और शहरों से होकर भी ये सीमा पास होती है, तो यहां अवैध प्रवासन की समस्या दोनों देशों के बीच हमेशा बनी रहेगी। तो भारत और बांग्लादेश के बीच में 1974 में, जब 1971 में बांग्लादेश अस्तित्व में आया, तो इंदिरा गांधी और शेख मुजीबुर रहमान के बीच में सीमा समझौता हुआ था, इंदिरा गांधी और शेख मुजीबुर रहमान के बीच में। 2015 में शेख हसीना वाजिद की सरकार और नरेंद्र मोदी की गवर्नमेंट में सीमाओं के आ, जो कुछ गांवों को लेकर जो एक दूसरे के एरियाज में थे, उस पर लैंड बाउंड्री अग्रीमेंट किया गया, एलबीए 2015। अभी लगभग सीमा विवाद को दोनों ही देशों ने सुलझा लिया है। दोनों देशों के बीच एक सबसे बड़ी सीमा विवाद, एक जो सबसे बड़ी समस्या है वो है अवैध प्रवासन की समस्या, कि करोड़ों बांग्लादेशी आज भी हिंदुस्तान में रहते हैं। ये दोनों देशों के बीच में एक बड़ी चुनौती जरूर है। भारत और म्यांमार लगभग 1643 किलोमीटर लंबी सीमा हम साझा करते हैं। भारत म्यांमार के बीच में सीमा विवाद नहीं है, लेकिन कुछ क्षेत्रों में आ, सीमांकन किया जाना अभी बाकी है। ये सीमा क्यों इंपॉर्टेंट है भारत और म्यांमार सीमा, ये थोड़ा समझिए इसके ज्योग्राफिकल कंडीशन को। हिंदुस्तान स्वर्णिम त्रिभुज के हाशिए पर स्थित है। स्वर्णिम त्रिभुज से मेरा क्या मतलब है? स्वर्णिम त्रिभुज से मेरा मतलब है म्यांमार स्वर्णिम त्रिभुज।
स्वर्णिम त्रिभुज क्या है? ये स्वर्णिम त्रिभुज, गोल्डन ट्रायंगल इसको बोलते हैं। म्यांमार, दूसरा लाओस, म्यांमार, लाओस और तीसरा थाईलैंड। इसको बोलते हैं स्वर्णिम त्रिभुज। यहां ध्यान रखिएगा एक बात कि यह स्वर्णिम त्रिभुज हीरोइन के लिए जाना जाता है, जो मादक पदार्थ है। इस हीरोइन की तस्करी इसी सीमा के रास्ते होती है, मणिपुर के रास्ते। मणिपुर में यहां पर एक जगह है मुरेह, एक शहर है भारत म्यांमार सीमा पर। इसी शहर के थ्रू ड्रग्स, मादक पदार्थ मणिपुर में एंटर करता है और वहां से पूरे पूर्वोत्तर राज्यों में और फिर बाकी के हिंदुस्तान में। तीन ड्रग प्रोड्यूसिंग एरियाज हैं वर्ल्ड में। एक है उधर कोलंबिया और मेक्सिको वाला एरिया, वहां कोकीन की पैदावार होती है। यहां हेरोइन की पैदावार होती है, एक मादक पदार्थ है। और पाकिस्तान और अफगानिस्तान जो सीमा है उसको, पाकिस्तान और अफगानिस्तान को हम बोलते हैं गोल्डन क्रिसेंट, स्वर्णिम अर्धचंद्राकार। वहां पर अफीम की खेती होती है। तो ये तीन दुनिया के मेजर ड्रग प्रोड्यूसिंग एरियाज हैं। लेकिन जहां तक सीमा विवादों का सवाल है, म्यांमार के साथ हमारे सीमा विवाद बहुत अधिक नहीं है। हाँ, कुछ क्षेत्रों में सीमाओं का सीमांकन किया जाना अब तक बाकी है। ये रहा भारत और उसके पड़ोसी देशों के साथ हमारी विवादित सीमा। ये हमारा इस सीरीज का दूसरा लेक्चर है। पहला लेक्चर हम लोगों ने यूनाइटेड नेशंस और जो आर्थिक संगठन है, क्षेत्रीय संगठन है, प्लस सामरिक संगठन है, संयुक्त राष्ट्र और उससे संबंधित एजेंसियां हैं, उस पर एक वीडियो हमने बनाया हुआ है। और ये दूसरा भारत और उसकी विवादित सीमा पर हमने एक वीडियो बनाया है। तो हम कोशिश करेंगे कि अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के एक प्लेलिस्ट बना दे जिसमें पांच छह महत्वपूर्ण मुद्दों पर, इनफैक्ट पूरे सिलेबस को हम कवर करने की वहां कोशिश करेंगे और एक ब्रॉड आइडिया भी आपको देने की कोशिश करेंगे जो हर साल आपको Prelims में भी हेल्प करेगा, इवन मेंस के नॉलेज में हेल्प करेगा और Prelims में तो बहुत ही ज्यादा आपको हेल्प करेगा, क्योंकि ऐसी चीजें हैं जो स्टैटिक है, ये बहुत बदलना नहीं है। अब कोई संगठन है यूनाइटेड नेशन से संबंधित, उसमें बहुत आपको चेंजेस नहीं देखने को मिलेगा। वैसे ही हमारा सीमा विवाद है, सीमा विवाद का निपटारा इतना आसान नहीं होता है, सीमा विवाद का समाधान बहुत मुश्किल होता है। तो आज के लिए इस लेक्चर के लिए इतना ही। आई होप कि आपने इसको एंजॉय किया होगा। नेक्स्ट लेक्चर हम एक दूसरा इंटरेस्टिंग टॉपिक लेकर आएंगे। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.